एक तरफ जहाँ समूचे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जा रहा है, तो दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने मिशन शक्ति जैसी योजनाएँ चलाकर महिलाओं को जागरूक किया है। आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज रूचि सिंह ने AMETHI संवाददाता से खास बातचीत की। सुनिए क्या कुछ कहना था।
इन्हें बेटा बना लो तो ये इतिहास रच देंगी, करो विश्वास बेटी पर तो ये विश्वास रच देंगी। कभी इन्हें नज़रअंदाज मत करना, जरा सा पंख दोगे तो ये आसमान छू लेंगी। आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है। जनतंत्र टीवी की तरफ से सभी महिलाएं महिलाओं को सबसे पहले आ, बहुत बहुत आभार। हमारे साथ ऐसे में आ, AMETHI की बिटिया और अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज, अंतर्राष्ट्रीय shooter ruchi singh जी हमारे साथ मौजूद हैं और इन्होंने देश के लिए तमाम सारे गोल्ड जीते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, हम इनसे बात करेंगे ये कैसे इनका संघर्ष रहा और कैसे ये। नमस्कार, आपका जनता टीवी में स्वागत है। आपका कैसा संघर्ष रहा और क्या कुछ उपलब्धियां रहीं?
आ, सबसे पहले मैं जनतंत्र टीवी के माध्यम से सभी आ, महिलाओं को मैं आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की बहुत सारी शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। जैसा कि भैया ने बताया कि मैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर निशानेबाजी प्रतियोगिताओं में भाग ले चुकी हूँ। इससे इसमें सबसे बड़ा सहयोग जो है वो मेरे परिवार का है। परिवार के साथ साथ आप सभी मीडिया भाइयों का भी रहा है कि जो समय समय पर हमारे हमें प्रोत्साहित किया करते हैं। हमारे जो भी अचीवमेंट्स होते हैं मैं लेके आती हूँ और हमारे समाज में जो भी बेटियाँ हैं उन तक पहुँचाते हैं, वो कहीं ना कहीं शायद मेरे अचीवमेंट से वो भी मोटिवेट होती हूँ। ये देख कर के मुझे भी खुशी होती है और मेरा मन करता है कि मैं इतनी ऐसे ही बहुत सारे अचीवमेंट्स लेकर के आऊँ और मेरी ही जैसी और सारी लड़कियाँ निकल के इस AMETHI का नाम रोशन करें, हमारे भारत देश का नाम रोशन करें, अंतर्राष्ट्रीय पर स्तर पर इस तिरंगे को फहराने का प्रयास करें।
जो है जानकारी में है कि आपके पास पिस्टल के लिए पैसे भी नहीं थे, वो, वो कौन सा वाकया था, उसको ज़रा शेयर करेंगे हमारे दर्शकों को।
आ, हाँ, 2005 की बात है जब हम मैंने शूटिंग शुरू शुरू में स्टार्ट करी थी तो उस समय मेरी पिस्टल नहीं हुआ करती थी। मैं किसी न किसी से लेकर के अपने साथ जो भी प्रतिभागी होते थे साथ में तो उनसे मांग करके और फिर शूटिंग किया करती थी। तो कभी वही जैसे मैंने कि आप आपको कहा कि मैं मेरा आत्मबल कभी कम नहीं होने दिया मेरे पेरेंट्स ने, मेरे पिताजी ने हमारे हम मेरे साथ हमेशा रहते हैं। तो उस बीच में कभी ये नहीं हुआ कि मेरे पास पिस्टल नहीं है, क्योंकि लोग क्या होता है कि जो पिस्टल होती है अपनी पर्सनल पिस्टल तो कॉन्फिडेंस होते हैं कि हाँ हमारे पास जो पिस्टल है वो परफेक्ट है, मैं जो भी निशाना लगाऊंगा वो परफेक्ट होगा।
तो मेरे पास जो होती थी वो किसी और की होती थी, उसमें भी रोक टोक होता था कि आप इसको नहीं छेड़ेंगे, आप इसको नहीं छेड़ेंगे, आपको सिर्फ शूटिंग करना है और कुछ भी नहीं। तो मैं मैं उस समय सिर्फ एक चीज़ सोचती थी कि मैं यहाँ पर आई हूँ, इनकी पिस्टल है, मुझे इसमें कुछ भी ख़राबी नहीं ना करते हुए अपना जो लक्ष्य है, मुझे मेरी जो टेक्निक है, मेरे पिताजी ने जो मुझे बताया है, मुझे उस पर काम करना है और मैं उसी पर काम करती थी। शायद यही कारण रहा है कि जो मुझे अचीवमेंट्स मिल जाते थे।
तो आप गांव स्तर से निकली हैं, ज़मीनी स्तर से, तो इसमें उन बच्चियों को और उन लड़कियों को क्या संदेश देना चाहेंगी कि जिससे उनको कुछ प्रोत्साहन मिले?
मैं उनसे यही कहना चाहूँगी कि उनसे क्या, मैं उनके पेरेंट्स से कहना चाहूँगी कि हर लड़कियों के अंदर टैलेंट है, हर बच्चे के अंदर टैलेंट है, आप उसे पहचानिए और वो जिस क्षेत्र में जाना चाहते हैं आप उस क्षेत्र में, में भेजिए उनको। और मेरे साथ भी कई सारी प्रॉब्लम्स आई हैं, प्रॉब्लम को देख कर के रुकना नहीं है, प्रॉब्लम को फेस करना है, डर को हराना है, ना कि डर के बैठ जाना है।
तो ये थी अंतर्राष्ट्रीय shooter ruchi singh जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि हमको डर को किसी तरीके से निकालना है और संकल्प का कोई विकल्प नहीं होता। दिलीप यादव, जनतंत्र टीवी, AMETHI.
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.